विजेनगर के चंगल में कर्मियों के दिल चल रहे थें ऐसे में एक घरगोश और एक लोमडी खाने की तलाश में निकले लेकिन आसपास कोई खाने लाइक फल नहीं दिख रहे थें दोनों दोस्त खाने के लिए चारो और देख रहे थें तबी अचानक लोमडी ने अमरूत के पेड़ पर से अमरूत गिरते देखा दोनों दोस्त भूखे थें इसलिए दोनों ने मिलकर उस अमरूत को खाया दोनों मित्रों को जोर की भूख लगी थी इसलिए वो देख नहीं पाये कि उन्होंने जो अमरूत खाया वो एक चमका दड़ ने आधा खाकर गिरा दिया था उस अमरूत में चमका दड़ के मूह का थूक लगा था चमका दड़ के थूक में अजीब के समके वशानू थे जो दूसरे जानवरों के शरेर में पहले कभी नहीं आये थे अमरूत खाकर खरगोश और लोमडी दोनों अपने अपने घर गए दूसरे दिन अच्चानक खरगोश और लोमडी दोनों को बुखार हो गया खरगोश के मम्मी पापा ने डौक्टर हाथी को बुलाया खरगोश के खून की तपास की और बताया की इस खरगोश को कहीं से कोरोना नाम का वाइरस संक्रमन हुआ है यह वाइरस चमकादड़ के शरीर में होते हैं तबी खरगोश ने डौक्टर हाथी को बताया की जी हाँ डौक्टर कल मैंने अपने मित्र लोमडी के साथ एक पेड से गिरा हुआ अम्रोत खाया था और उस पेड पर बहुत सारे चमकादड़ रहते हैं शायद वहीं से यह वाइरस का संक्रमन हुआ है तबी डौक्टर हाथी ने समझाया की तब तो मुझे लोमडी को भी देखना पड़ेगा क्योंकि यह छूने से फैलने वाली बिमारी है और अभी तक हमारे पास इस बिमारी का इलाज नहीं है इसलिए चब तक तुम अपने आपधी नहीं हो जाते तब तक तुम्हें ना ही घर से बाहर निकलना है और ना ही किसी को छूना है अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो यह बिमारी दूसरे जानवरों में भी फैल जाएगी बस घर के अंदर रहो और इस बिमारी के फैलावे को रोपो हमारे लिए यह बिमारी जानलेवा नहीं है लेकिन अगर इंसानों को यह बिमारी हूती है तो उसके लिए यह जानलेवा है खरगोश को समझा कर डॉक्टर हाथी लोमडी के घर गए लोमडी भी बिमार था और उसकी मा उसके लिए चिंता कर रही थी डोक्टर हाती ने लोमडी को भी समझाया कि चमकादर का जूटा अमरूत खाने से यह बिमारी हुई है और कोरोना की यह बिमारी चूने से फेलती है इसलिए जब तक तुम खुद बखुद ठीक नहीं हो जाते तब तक ना ही घर से बाहर निकलना और ना ही किसी को अपने आपको चूने देना इस तरह डोक्टर हाती ने कोरोना के संक्रमन से बिमार खरगोश और लोमडी दोनों को जरूरी सलाह दी और अच्छी सेहत बनी रहे इसलिए कुछ प्रात्मिक दवाईया भी दी लेकिन खरगोश बहुत चंचल था उसने डोक्टर हाती की बात को नजरांदास कर दिया और दूसरे दिन अपने बाकी खरगोश दोस्तों के साथ खेलने चला गया कुछी दिनों में जंगल में बात चलने लगे की जंगल के लगबग सभी खरगोश बिमार है तब जाकर डॉक्टर हाथी ने जो बताया था उसकी गंभिरता समझ आई लेकिन तब तब कुछ बुड़े खरगोशों की कोरोना के कारण मौद भी हो चुकी थी दूसरी तरफ लोम्री समझदार था उसने डॉक्टर हाथी की बात मानी और वो 21 दिन ना तो घर से बाहर विकला और ना ही किसी को अपने आपको चुने दिया इस तरह 21 दिन में वो फिर से तंदुरस बन गया और फिर से खेलने कुदने लगा डॉक्टर हाथी की सला और लोम्री की समझदारी की वचे से सभी लोम्री सलामत रहें तो बच्चो ऐस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है कि कोरोना जैसी चुने से फैलने वाले बिमारियों के वक्ट हमें डॉक्टर के द्वारा बताए गए उपाईयों का और सरकारी फर्मानों का पालन करना चाहिए ताकि हम अपने आप और हमारे चाहने वाले को एस बिमारी से बचा सके कर दो आप आप आप